हाय फ्रेंड्स, आज मैंने आप सबको कच्चे आम से खट्टी मीठी namkin बनाकर बताऊंगी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और चटपटी लगती है। तो चलिए देर न करते हुए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें कच्चे आम चाहिए। तो देखिए मैं दो यहाँ पर कच्चा आम ली हूँ, लेकिन एक ही आम के मैं बनाकर बताऊँगी। ये बड़े बड़े हैं तो काफ़ी हो जाएगा, इसलिए एक आम लेंगे और इसके इस तरह से सारे जो छिलके हैं ना निकाल लेंगे। अगर काफ़ी नाजुक है तो उसके छिलके उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है और इस तरह का ज़्यादा बड़ा हो गया है तो उसके सारे छिलके निकाल लीजिए। अब क्या करेंगे, हम इसको धो लेंगे और धोने के बाद में इसके सारे पल्स जो है ना इस तरह से काट करके निकाल लेंगे। तो सारे पल्प्स इस तरह से मैं निकाल करके यहाँ पर देखिए रेडी कर ली हूँ और इसको फेंक देंगे इडली को। सारे पल्स हमने निकाल लिए हैं। अब पीसेस में इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े काट के इसे रेडी कर लेंगे। इसको हमें पीसना है मिक्सर में। तो देखिए हमने रेडी कर लिया है। अब इसे मिक्सर जार में डाल लेंगे और इसको पीसेंगे। तो सारा आम हम डाल लेते हैं। आपको ज़्यादा लगे तो आप इसे कम भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्लेवर के लिए पुदीना के पत्ते डाल रहे हैं। इससे कलर भी अच्छा आएगा ग्रीन और इसका टेस्ट भी अच्छा आता है। हरा धनिया मैं डाल रही हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा डंठल लग रहा है, आप सारी पत्तियाँ रहे आपके पास तो वो ले लीजिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। और एक हरी मिर्च डालेंगे और चार लहसुन डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को डाल करके हम बारीक इसे पीस लेंगे। तो देखिए मैं पीस करके लेकर आ गई हूँ और बीच में मैंने थोड़ा थोड़ा पानी दो तीन चम्मच डाल कर इसे पीस ली हूँ। अब एक मैं कच्चा आलू पीसेस में कट करके इसके अंदर डाल रही हूँ। आप यहाँ पर आलू को उबाल करके भी इसके अंदर डाल सकते हैं। और कच्चे आलू से क्या होता है, इसमें ज़्यादा पानी हो जाता है, पानी रहता है आलू के अंदर, तो इसलिए आप उबाल करके डाल सकते हैं। मैं भूल गई थी उबालना, इसलिए इसी तरह से मैं डाल ली हूँ। अब इसको क्या करेंगे, हम छान लेंगे। इसके अंदर जो भी मतलब बड़े रेसेस होंगे, नहीं पिसे होंगे, उस वो छन जाएगा। बहुत बारीक पिस गया है तो छानने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से मैंने छान लिया है। अब इस तरह से ये रेडी हो गया है। और थोड़ा सा कलर मुझे कम लग रहा था, मैं यहाँ पर फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो डालें या तो इसे स्किप कर सकते हैं फूड कलर को, इससे तनी ग्रीन अच्छा कलर आ जाएगा। और सारे मिश्रण का मैं नहीं बना रही हूँ, इतना मैं बचा कर यहाँ पर साइड में रख देती हूँ। और देखिए नमक डालेंगे आधा चम्मच स्वाद के अनुसार, और एक चम्मच में पीसी हुई चीनी डाल लेती हूँ, खट्टा मीठा फ्लेवर अच्छा आएगा इसके अंदर। मिक्स कर लेंगे इस तरह से सभी चीज़ों को। अब यहाँ पर मैं बैठने के लिए देखिए यहाँ पर बेसन डालेंगे, एक कप बेसन डालेंगे और एक छोटे कप से एक कप मैं यहाँ पर चावल का आटा डाल लेती हूँ। और सभी चीज़ों को इस तरह से मिक्स करके एक बैटर बना लेंगे। तो ज़्यादा ना टाइट बनाना है और ना ही ज़्यादा इसको पतला बनाना है। तो इस तरह के हमने बना के इसे रेडी कर लिया है, देख सकते हैं। और थोड़ा सा और मैं मसाला ऐड कर रही हूँ, तो काली मिर्च का पाउडर और अजवाइन डाल लेंगे। अजवाइन से काफ़ी इसका अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत ही बढ़िया भी रहता है। उसको भी डाल के इस तरह से हमने मिक्स कर लिया है। ये रेडी हो गया है, साइड में रखेंगे। एक कटोरी लेंगे देखिए इस तरह से, और एक साटन का कपड़ा ले लीजिए, सूती का कपड़ा नहीं लेना है आपको, प्लास्टिक प्लास्टर का कपड़ा। और इस तरह से रख के नीचे कटोरी के अंदर रबर लगा लेंगे और सुई को देखिए इस तरह से गर्म कर लेंगे। मोटी सुई चाहिए या कोई भी नुकीला मोटा सा चीज़ है तो उसको गर्म करके इस तरह से इसके अंदर होल कर लेना है। तो इसी तरह से मैं बार बार गर्म करके इस तरह से होल कर ली हूँ और उसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल लगा लेंगे ताकि चिपकेगा नहीं और उसके अंदर डाल करके इस तरह से बेटर और भर लेंगे और इस तरह से हाथ से पकड़ लेंगे। पहले जलेबी भी लोग ना कपड़े से ही बनाते हैं तो होल के अंदर से निकलेगा इस तरह से। और ऑयल के हमने गरम कर लिया है और इस तरह से पकड़ करके इस तरह से दबाएँगे तो इसमें से गिरेगा इस तरह से। मतलब जिस तरह का आपका होल हुआ है बड़ा छोटा उस तरह से ये निकलेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से मैं डाल करके इसको फ्राई कर लूँगी और मैंने डाल दिया है। इसे धीमी आंच पे क्रिस्पी होने तक इसको पकाना है। अब इस तरह का हो गया, अब इसको थोड़ा सा हम इस तरह से कलछी से इसको चला देंगे, यानी कि छनाटे से, और इसको हिला देंगे और अच्छे से इसे क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। तो देखिए इस तरह के जब हो गया तो थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो गया है और इस तरह का हो गया है। अगर धीमी आंच पे इसे पका, पकाते हैं ना तो क्रिस्पी भी हो जाएगा और इसका कलर भी बना रहेगा। तो एक ही बैच में आपको इसको बताऊंगी इस तरह से, और इस तरह से काफ़ी मतलब बढ़िया है, क्रिस्पी है। इस तरह से हमने बना कर इसे रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। और इसे साइड में रखेंगे और एक दूसरा तरीका मैं आपको बताती हूँ। जो बचा हुआ बैटर था उसके अंदर नमक डालेंगे और एक चम्मच और मैं यहाँ पर पीसी हुई चीनी डाल लेती हूँ और सभी चीज़ों को इस तरह से मिक्स कर देंगे। एक ही बैच में आपको बताई थी तो उसका भी बैटर बन बचा हुआ था थोड़ा सा, और जो हमने मिक्सर में रखा हुआ था वो भी था, दोनों को मैंने डाल लिया है और मिक्स कर ली हूँ। और थोड़ा सा इसके अंदर मैं पानी डाल लेती हूँ। फिर से मिक्स करेंगे और चलेंगे गैस के तरफ। तो गैस पे एक पैन में रख ली हूँ, पैन के अंदर इसको डालेंगे। तो देखिए मैंने पानी भी नहीं डाला है और ना मैं इसके अंदर कोई ऑयल डाली हूँ। इसी तरह से इसको डाल करके और इसे थोड़ा सा गर्म करेंगे। तो काफ़ी मोटा लग रहा है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर और पानी ऐड कर लूँगी, काफ़ी गाढ़ा लग रहा है। और जब ये गर्म होगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद में जब थोड़ा ये गर्म हो जाएगा ना, थोड़ा सा ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ा सा जब गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम चावल का आटा और बेसन ऐड करेंगे। तो पहले मैं एक कप बेसन ऐड कर रही हूँ उसी कप से जिसे मैं पहले बताई हूँ, और उसी कप से एक कप यहाँ पर चावल का आटा डालेंगे। दो चम्मच मैं इसके अंदर ऑयल भी डाल लेती हूँ और ऑयल डालने के बाद में दो चम्मच डालेंगे, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। और इसे मिक्स करेंगे। इस तरह से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। और गैस को बिल्कुल मैं मीडियम पे रखी हूँ, बिल्कुल लो पे रखे हैं, बिल्कुल तेज़ नहीं करेंगे, एकदम मीडियम पे रखेंगे गैस को। और इस तरह से इसे मिक्स करेंगे, चलाएंगे और इसे गाढ़ा सा एक मतलब बेटर बना लेंगे। इस तरह से चलाते रहेंगे और गैस कम रहेगा तो इस तरह से ये हो जाएगा। जब इसकी बैंडिंग बनने लगेगी, इस तरह का हो जाएगा, तो गैस को हम बंद कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए गैस को मैं बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो देख सकते हैं ये ठंडा हो गया है और मैं इसको मसल ली हूँ, थोड़ा सा ऑयल डाल करके चिकना कर ली हूँ। अब इसको साइड में रखेंगे और एक मशीन लेंगे।
चकली वाला मशीन है और उसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और ये बैटर को इस तरह से इसके अंदर डाल करके हम भर लेंगे। जितना इसके अंदर आता है उतना डालेंगे और इसको मशीन को बंद कर देंगे और इसी से हम यहाँ पर namkin बनाएँगे। रेडी हो चुका है, चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो देखिए गैस पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और इस तरह से मशीन को घुमाते हुए अब इसको इसके अंदर फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हाथ भी घुमाते रहिए और मशीन भी चलाते रहिए और इस तरह से इसमें गिरेगा। तो जितना चाहे मतलब काफ़ी एक के ऊपर एक नहीं करना है, थोड़ा कम ही इसमें डालिएगा और डाल करके इस तरह से देखिए चाकू से मैं नीचे से कट कर लूँगी या हाथ से भी आप तोड़ सकते हैं और काट के इसे फ्राई करेंगे। तो क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लीजिए और देखते रहिएगा कि इसका कलर चेंज ना हो। अभी तो आपको थोड़ा सा ये सॉफ्ट लगेगा लेकिन बाद में क्रिस्पी हो जाएगा और थोड़ा सा ध्यान नहीं देंगे तो ये थोड़ा सा मतलब क्रिस्पी हो जाएगा बहुत जल्द, लेकिन इसका कलर चेंज हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। और मेरा भी हो गया है। दूसरी बार भी एक बता देती हूँ आपको। देखिए इस तरह से मशीन चलाते हुए, और उस टाइम थोड़ा सा मेरा तेल ज़्यादा गर्म हुआ था तो मुझे हीट लग रहा था, हाथ जल रहा था। इस पर सही है, इस तरह का तेल गर्म होना चाहिए और इस तरह से इसमें डाल करके हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इस पर अच्छा आ रहा है, इस तरह से डालेंगे क्योंकि गरम ज़्यादा तेल नहीं है गरम और हाथ पे हीट नहीं लग रहा था डालने में, मतलब सही है। फिर से उसी तरह से इसे कट कर लेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। धीमी आंच पे इसे क्रिस्पी होने तक बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। और देखिए थोड़ा सा ज़्यादा लग गया था, इसका कलर चेंज हो गया है इस तरह का, लेकिन ये फ्राई हो गया, निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरह से मैं सारा जितना बैटर था सबको मैं फ्राई करके यहाँ पर देखिए मैं रेडी कर ली हूँ और इतना सारा हुआ है, फ्राई हो गया है सारा। और छोटा प्लेट है तो काफ़ी ज़्यादा लग रहा है इसके अंदर, इसको मैं बड़े प्लेट में करके तोड़ लेती हूँ, बारी करूँगी। और इस मैंगो से हमने इतना बढ़िया खट्टा मीठा चटपटा सा namkin बना करके रेडी किया है, अब बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कच्चा आलू के जगह आप उसे उबाल करके डालिएगा, वही मिस्टेकिंग हुई और मैं दो बार इसको दो तरह से बना रही हूँ, वेस्ट नहीं करूँगी, दूसरे तरीके से भी बनाकर मैंने यहाँ पर रेडी कर लिया है। और देख सकते हैं कितना क्रिस्पी हुआ है, कितना बढ़िया। तुरंत मैंने बनाया है और तुरंत मैं आपको दिखा रही हूँ। दो तीन घंटे के बाद ये काफ़ी और क्रिस्पी हो जाएगा। और एक बैच मेरा काफ़ी मतलब थोड़ा सा ब्राउन हो गया है। सभी को इस तरह से मैं मिक्स कर दी हूँ, तोड़ ली हूँ इसको और मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितना बढ़िया बना हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो लाइक शेयर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।